स्टूडेंट्स वैलकम टू माई चैनल मैथमेटिक स्टूडीज आज हम स्पेशल फंक्शन एंड इंटिगर ट्रांस्फोरमेशन की पुक का चैप्टर नम्बर नाइन्थ बीए बीए ऐसी फॉर्ट सेंड की एक्सराइज 9.2 का लेक्टर वन देखेंगे देखो क्या है सबस की इंटिग्रेशन E की पावर AX साइन BX प्लस C DX अगर हमारे इस टाइप की कोई एक्वेशन है तो देखो क्या है अगर इस टाइप की एक्वेशन होती है हमारी तो इसको नूर्मल ऐसे फॉस्ट मानके सेकिन्ड मानके इसका बाइपार्ट्स नहीं कर सकते क्यों क्योंकि e की पावर ax sin bx plus c dx का जो इसका integration है उसको हम कैसे लिख सकते हैं वो इसके equal होगा e की पावर ax upon a square plus b square into a sin bx plus c minus b cos bx plus c देखो क्या अगर यहाँ sin है तो a के साथ sin आएगा और बाद में cos आएगा और इधर minus आएगा अगर यह है e की पावर ax cos bx plus c dx तो क्या अगर यहाँ पे cos है तो यह के साथ cos आएगा a b तो हमारे ऐसे ही रहेंगे अगर पहले sin है तो sin आएगा और अगर cos है तो cos आएगा पहले और अगर sin होता है तो सिर्फ यहाँ negative आजाता है और cos होता है तो यहाँ positive आजाता है पाकिस item as it is रहेंगी अब ऐसे भी हो सकते कि यहाँ पर limit दे दे कोई 0 to infinity तो ऐसे कर देंगे whole power मतलब whole 0 to infinity वही अपर limit put कर देंगे minus lower limit कर देंगे अब क्या है अगर मेरा ऐसे है e की minus of x अगर यहाँ minus of x है या फिर sin bx मतलब c की value 0 है इस type की भी हो सकती है मेरी तो क्या हो जागा यहाँ minus आ जाएगा यहाँ minus हो जाएगा ऐसे मेरी कोई stripe की term बन जाएगी देखो क्या है अगर मेरा यह वाली term है देखो जैसे यह है e की minus of x 0 to infinity लगा लो e की minus of x sin bx bx यह है हमारा ओके तो हम वही sin बाला formula की हिज़ाब से देखेंगे क्या हो जाएगा e की minus of x upon a square plus b square minus of a क्योंकि a की जगा minus है sin c तो इसमें है नहीं तो क्या हो जाएगा bx इसमें c 0 है चुली minus b cos bx यह term बन गई and पूरे की जो हमारी limit है वो क्या है 0 से infinity जब हम इसके उपर upper limit put करेंगे तो e की minus infinity हो जाएगा e की minus infinity किसके क्यों हो जाता है 1 by e की infinity मतलब e की infinity infinity की क्यों 1 by infinity 0 बलब upper limit put करते ही तो मेरा 0 बन जाएगा minus lower limit क्या है 0 इसके अंदर 0 पूट करूँगी किसी की भी power 0 मेरी क्या हो जाती है 1 तो 1 by a square plus b square into फिर इसके अंदर 0 पूट करेंगे तो sin 0 तो 0 हो जाएगा minus close 0 क्या हो जाएगा 1 तो मेरा क्या जाएगा b into 1 है ना minus minus plus मतलब minus minus plus 1 into b b तो b upon a square plus b square तो direct हमारा जब भी ये आजाएगा हम क्या use कर लेंगे b upon a square plus b square आया कैसे वो मैंने आपको बता दिया इस तरीके से आया है अगर आपको समझना आए तो repeat करके देख लेना मतलब अगर limit हमारी 0 to infinity है e की minus of a x sin b x d x है तो वो इसके equal हो जाएगा b upon a square plus b square और अगर यहाँ को से तो क्या हो जाएगा a upon a square plus b square ये आपके reduction formulas है main तो आपको यह आना चाहिए ये तो हीसी की help से deduce करें हैं हमने ये मैंने 9.1 के lecture 1 में भी आपको बता दिया था कि Fourier transformation of sine क्या होती है हमारी 0 से infinity sin st ft dt और cosine की क्या होती है 0 to infinity cos st ft dt ये हमारा जो ये आज वाले exercise है उसमें sine और cosine की Fourier transformation के बारे हम पढ़ेंगे जैसे हमने 9.1 में simple Fourier transformation के बारे में पढ़ा था इस exercise में हम sine और cosine की Fourier transformation के बारे हम पढ़ेंगे next में हम इनके inverse पढ़ेंगे तो देखें start करते हैं देखें question first क्या है find the sine and cosine Fourier transform of this हमें sine और cosine transform निकाल ले हैं इस वाली equation की निकाल ले हैं sine और cosine transform Fourier transform तो हमने fx ले लिया पहले हम sine की Fourier transform निकाल रहे हैं तो हमने लिख लिया Fourier transformation of sine is equal to किसके एकवल होता है 0 to infinity fx sine sx dx इसके एकवल होता है उसके बाद fx की value दे रखिये हैं हमने यह put अगर दी sine sx dx as it is अब हमने क्या क्या रख लिया 0 to infinity e की माइनस 5x sine sx dx plus 5 0 से infinity e की माइनस 2x sine sx dx अब जो मैंने आपको starting reduction formula करवाई थे बिल्कुल उसी का use करना है हमें देखो क्या होगा अभी मैंने आपको बताए था कि अगर e की माइनस e की power minus e x 0 से infinity limit हो और sine bx था वहाँ पर यहाँ sx है b की value मतलब यहाँ आप लगा लो यह b ही लगा लो अगर आपके इस टाइब की term थी तो वहाँ क्या आ गया था हमारा b upon a square plus b square अब यहाँ पर हमारा b क्या है s है तो इस वज़े से हमारा यहाँ क्या हो गया s upon s square plus यह 5 का square क्या हो जागा 25 है ना plus 5 इसका अगर यहाँ पर बस यहाँ क्या है 5 of x है तो यहाँ पर हमारा यह 5 नहीं s ही है यह भी 5 into s है यह तो s upon s square plus 4 आ गया तो हम यह reduction formula अपलाई करने आने चाहिए बस और कुछ नहीं है फिर हमने इसमें से s को में ले लिए तो क्या गया 2 upon 25 plus s square plus 5 upon s square plus 4 reduction formula अपलाई कि अगर इस टाइब की टम हो तो हमारा क्या गया था b upon a square plus s square अगर यहाँ cos था तो वहाँ आ गया था a upon a square plus b square ओके अब देखो यह तो हमने क्या निकाल ली sine transform निकाल ली अब हमें क्या भी निकाल ली है cosine transform भी निकाल ली है तो देखो क्या होगा fourier transformation cosine के लिए zero infinity limit fx cos sx dx zero infinity limit fx की हमने value पुट कर दी cos sx dx यह आ गया हमारा अब हम इसके multiple एक बार इसके साथ करेंगे then इसके साथ करेंगे two zero infinity limit e की माइनस five x cos sx dx plus five zero infinity limit e की power minus two x cos sx dx यह दो टम आ गई अब यहाँ पे क्या है मेरा cos sx है अब ही देखो मेरा इस type का हो zero two infinity e की माइनस ax cos of bx dx अगर cos होता था तो मेरा उपर क्या हादा था a upon a square plus b square अब यहाँ पे मेरी a की value क्या है five तो five upon five का square मतलब 25 plus b square मतलब s square तो मेरी यह वाले time आ गई plus five similar यहाँ पे क्या हो जागा two upon two square मतलब four plus s square five two ja ten five two ja ten ten हमने common ले लिया one upon twenty five plus s square plus one upon four plus s square and this is our required solution हमने पहले sign की फोरी ट्रांस्फोर्मेशन निकाली then cosine की फोरी ट्रांस्फोर्मेशन निकाली आपको बस reduction formula आने चाहें direct one का use कर गें हमने यह values को कर दिया है put next question देखें यह थोड़ा सा लग type का question है और जो इससे next करेंगे हम वो इसी type का question होगा मतलब यह दोनों questions हमारे थोड़ी similar type की होंगे तो देखें क्या है find the fourier sign transform of इसकी जो यह function दे रखा है हमें इसकी हमें sign की fourier transformation निकाल लिए है तो यह हमारा क्या है fx तो हमने अपने fx की value लिख ली वो क्या है e की power minus of ax upon x यह हमें fx given है उसके बाद हमें निकालना क्या है fourier की sign transformation निकालनी है तो वो किसके एकवल होती है zero से infinity जो भी हमें function दे रखा हो fx sign sx dx और fx की value क्या है यह है अब देखो इसका normal अगर हम integration करें तो भी हमारा solve नहीं होगा और इसके उपर तो reduction formula भी नहीं लग सकता क्योंकि इसके बाई में तो x है तो इसके उपर हम reduction formula भी apply नहीं कर पा रही है तो हम क्या करेंगे इसमें एक बार तो इसका differentiation ले लेंगे and then उसी चीज़ का integration कर देंगे माल लो हमारे पास x है अगर मैंने इसका derivative कर दिया पहले and then dx के respect में integration कर दिया तो फिर भी रहेगा तो वो मेरा x ही मतलब यूं ऐसे भी कर सकते हैं न हम कई बार ऐसे कर देते हैं किस चीज़ से multiply कर देते हैं और उसी चीज़ से divide कर देते हैं यह बोलते थे हैं कि 2 से multiply कर दो and 2 से divide कर दो तो भी वो term रहती तो same ही है similar अगर x के साथ अगर मैं एक बार integration ले लो फिर differentiation ले लो तो भी वो चीज़ रहेगी तो same similar हम इस वाली question के अंदर कुछ ऐसा ही करेंगे कि जो यह term है ना उसका एक बार तो हम differentiation करेंगे then integration करेंगे तब जो वो मेरी next term आएगी उसको इसके साथ compare कर देंगे and हमारा solution आ जाएगा क्योंकि हमें इसकी value चाहिए और इसका direct हमें integration solve नहीं करना आ रहा है इस वज़े से हम labnees rule का use करेंगे अब यह labnees rule क्या है यह rule हम वहाँ पर use कर सकते हैं जहाँ पर integration तो किसी और चीज के respect में हो लेकिन हम derivative उसी equation के अंदर कोई और variable हो उसके respect में कर दें जैसे कि x के अलावा यहाँ पर कोई और variable हम क्या देख सकते हैं s मतलब यहाँ पर हम differentiate कर दें इस equation को s के respect में तब यहाँ पर हम किस rule का apply कर देंगे labnees rule को labnees rule हम वहीं पर apply कर सकते हैं जहाँ पर हमें किसी और चीज के respect में differentiate करना हो और integration किसी और चीज के respect में हो जैसे यहाँ पर x के respect में integration है बट मैं चाहते हूँ कि मुझे differentiate उसको S के respect में करना है तो मुझे कौन सा rule apply करना पड़ेगा Leibnese rule ओके तो D by Ds अब मैं किसके respect में differentiate कर रही हूं S के respect में तो D by Ds of Fss is equal to 0 to infinity ये वाली term बिल्कुल as it is रहेगी कुछ नहीं करना हमें इस term का बस क्योंकि अगर हम S के respect में क्या कर रहे हैं derivative कर रहे हैं तो X वाली सारी term constant है हमारी तो 0 to infinity E की minus EX upon X sin SX इसका तो differentiation होगा क्योंकि इसके अंदर S है तो वो क्या जागा cos SX into X DX इसका differentiation कर दिया हमने is equal to 0 to infinity X से X cancel E की power minus of EX cos SX DX अब इसका हमें क्या पता है reduction formula पता है अभी हमने पढ़ा था कि E की power minus of EX cos SX हो तो हमारा क्या हो जाता है A upon A square plus जो भी इधर होगा वो B था तो B square होगा तो S है तो S square हो जाएगा तो हमारी ये वाले term आ गई अब मैंने पताए था इस पहले हम क्या करेंगे derivative करेंगे then हम उसी चीज़ के respect में क्या करदेंगे integration अब मैंने derivative तो कर दिया अब हम करेंगे इसका integration जब हम इसका integration करेंगे तो हमारा derivative से integration cancel हो जाता है ये हमें पता है तो हमारा क्या आ गया FSS is equal to इसका जब हम integration करेंगे तो वो क्या बन जाएगा A into 1 by A square plus S square का अगर हम इसका integration करते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा integration करो तो यह तो हमारा constant बहार रह जाएगा इसका integration क्या होगा 1 by A tangent inverse S by A क्योंकि हमें इसकी limits नहीं पता है इस वज़े से यहां पे क्या भी आएगा मेरा integration constant ओके यह से A हो जाएगा cancel F dash S S is equal to आजाएगा tangent inverse S upon A plus C अब मुझे किस चीज़ की value निकाननी है F SS की value ही निकाननी है और वो ही मेरी आ रही है बट एक चीज़ है कि यह C की value क्या होगी अब इस C की value को हम निकानने के लिए हमें किस चीज़ की value चाहिएगी s की value चाहिएगी तो हम अपनी मर्जी से s की कोई भी suitable value को ले लेंगे और वो value हम हमेशा 0 ही लेंगे इस exercise के काफी सारे question जिन में हमें s की value को use करना है और वहाँ पे हम हमेशा s की value 0 ही put गरेंगे तो हमने क्या किया c की value को निकानने के लिए s को 0 रख दिया अपनी मर्जी से put s is equal to 0 अगर हम s को 0 put गर देंगे तो tangent inverse 0 क्या हो जाएगा 0 तो ये value हमारी किसके एकवल आजाएगी 0 के tangent inverse 0 क्या हो जाएगा 0 तो f dash s is equal to 0 plus c मतलब f dash s किसके एकवल आजाएगा c के एकवल आजाएगा है ना अलसो हमारे पास एक और equation है first अगर हम इसके अंदर भी क्या put कर दें s की जिएगे 0 put कर दें तो यहाँ 0 put कर दिया तो sin 0 क्या होता है 0 होता है तो यहाँ से हमारी f s s की value क्या आगई 0 आगई यहाँ से value 0 आगई अगर हम ये value इसके अंदर put कर दे तो क्या हो जाएगा 0 is equal to 0 प्लस C, मतलब C की value मेरी क्या आगई 0 आगई, अब हमें C की value ही तो निकालनी थी, C की value अब निकालनी थी, वो क्या आगई, मेरी 0 आगई तो यहाँ पर हम 0 put कर देंगे और यह value मेरी is equal आगई थी, और यही तो मुझे निकालना था, तो वो क्या आगया मेरा tangent inverse S by A क्योंकि हमें यह सिधा solve करना नहीं आ रहा था, इस वज़े से हमने लेपनी जूल की help से इसका पहले differentiation किया देन उसी item का integration किया, फिर हमारा एक solution आ गया, फिर हमारा एक constant भी आ गया था, extra, हमने यह भी थोड़ा-थोड़ा उसमें हमें क्या निकालना थी, sine transform और अब इस question में हमें क्या निकालना है, cosine transform देखो, question करते है, start find the Fourier cosine transform of this इसकी हमें Fourier cosine transform निकालनी है, तो यह हमारा क्या हुआ function, मतलब f of x, तो f of x हमने अपना लिख लिया, वो क्या e की power minus x square हमें क्या निकालनी है cosine transform, मतलब f c bar s मतलब Fourier cosine transform of fx, ओके वो हमारी किसके इकवल होगी, देखो हमारी Fourier cosine transform किसके इकवल होगी, 0 to infinity e की माइ, fx cos sx dx के, और fx मेरा क्या है, e की power minus of x square cos sx dx, और यह हमने लेट कर लिया, कि यह मेरा i है, ओके, तो i is equal to this, यह मतलब हमारी जो Fourier transformation of cosine की Fourier transformation हमारी यह होती है, fx की value हमने इसके अदर पुट कर दी और यह बड़ी सी time आई है तो हमने मान लिया कि यह जो है हमने ओ s naam दे दिया उसको है क्यूब है तो अब हम reduction formula apply नहीं कर सकते हैं तो हमें इसका नहीं आ रहा है अब समझ में integration कैसे solve करें तो हम क्या करेंगे पहले इसका derivative करेंगे then उसका integration करेंगे जो हमारी time आएगी उससे हम हमारा solution निकालने के कोशिश करेंगे अब क्योंकि हमें पता है इसका integration x के respect में है और हमें derivative s के respect में करना है तो हम Lebanese मतलब l rule का use करेंगे Lebanese rule को direct में l से represent कर रहे हूं तो यह l rule का हम यहां पर use कर लेंगे तो हमें क्या करना है s के respect में derivative करना है तो di upon d ds किसके equal होगा 0 से infinity limit minus बताती हूं यह e की minus of x square cos s x का derivative क्या होगा sin s x into x होगा cos का minus of sin s x into x होगा जो यह minus आया था यह हमने already यहां लेख दिया sin s x into x dx अब मेरी यह वाली time आ गई है अब हम इसको करेंगे solve देखो क्या हुआ 0 से infinity limit minus of x e की minus x square sin s x dx फिर मैंने क्या क्या 2 के साथ multiply कर दिया 2 के साथ divide कर दिया यह मैंने क्यों क्या है अभी बताती हूं देखो क्या है यह first term अभी यहां integration है तो हम by parts लगाएंगे इसको पूरा solve करेंगे ना अब तो first function as it is second का integration देखो जो मैं इसका integration करूंगी तो मेरा क्या हैगा e के minus of x square upon minus of 2x यहां पर मेरा x था तो मैंने 2 से multiply कर दिया 2 से divide कर दिया ताकि जब भी मेरा by में minus of 2x आए तो यह cancel हो जाए direct मेरा यही आ जाए जो भी मेरा यह बन रहा है तो इस वजह से मैंने यहां पर 2 से multiply divide कर दिया तो first function as it is जब मैंने इसका integration किया तो यह से cancel हो गया minus integration का निशान first का differentiation जब हम इसका derivative करेंगे तो sin sx का derivative क्या हो जाएगा cos sx into s इसका integration जो कि इसके साथ cancel हो गया तो क्या गया e की minus of x square dx लिमिट 0 से infinity तक और यह बन बाहर as it is 1 by 2 sin sx this as it is minus s बाहर as common हमने रख लिया क्योंकि s के constant है फिर cos sx ek minus of x square dx अब 0 से infinity limit अब देखो ध्यान से कि हमारी जब हम इसके अंदर limits को put करेंगे तो देखो limit को put किया मैंने ध्यान से देखना कि अगर मैं इसके अंदर infinity put करूं तो sin infinity की वही न कोई finite value हो गई बट मुझे value का नहीं पता लेकिन e के अंदर जब मैं e की minus of infinity करूंगी तो वो वाली term तो मेरी 0 के एकवल हो जाती है तो मेरी यह वाली term 0 हो गई और जब मैं इसके अंदर 0 put करूंगी तो sin 00 हो जाता है तो मेरी यह वाली term भी 0 हो गई लेकिन जब हम इसके अंदर put करेंगे तो मतलब मेरी limit क्या बचेगी 1 by 2 minus of s 0 से infinity cos sx e की minus of x square dx मेरी यह term बच गई तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया minus of s by 2 cos sx e की minus x square dx अब आपको यह पदा चल गया हो गई कि यह term कहां गई यह term 0 बन गई जब मैंने इसके अंदर infinity put किया तो भी 0 आया 0 put किया तो भी 0 आया तो यह term मेरी 0 बन गई और यह वाली term मेरी ऐसे आ गई आप देखो यह मेरी term है starting में मैं लेके चली थी कि जो यह term है मैंने i मान ले थी तो इधर भी मैंने i लिख लिया तो di upon ds is equal to minus of s by 2 और यह term किया मेरी i है अब i को में लेके चले कि by में di upon ds upon i is equal to minus s by 2 हमें क्या करना था पहले हमें derivative करना था उसका s के respect में हमने derivative कर लिया था derivative करने के बाद जो भी हमारा solve करने के बाद आया derivative तो हमने यहीं कर लिया था लेकिन बाहर इसका integration का निचान भी था तो इस वज़े से हमने by parts वगेरा लगाया और उस equation को जितना simple हो उसका उतना simple कर लिया अब क्योंकि यह derivative की form में आ गया है question अब हम क्या करेंगे integration ले लेंगे जब हम integration लेंगे तो देखो क्या है जब नीचे वाले का differentiation उपर होता है तो हमारा उसका answer क्या हो जाता है log of नीचे वाली term तो यहां क्या गया log of i is equal to minus of s जब हम इसका क्या करेंगे integration करेंगे तो क्या आ जाएगा minus 1 by 2 बाहर integration s इस type से आ जाएगा और किसके respect में ds के respect में तो ds आ गया तो क्या हो जाएगा minus 1 by 2 s square upon 2 plus c हो जाएगा integration constant तो value आ गई minus of s square upon 4 plus c यह वाली term मेरी आ गई अब हम हमी क्या करना होता है c की value निकाल ली होती है जो constant आया है उसकी value तो c की value निकाल लेंगे उससे पहले हम इस equation को थोड़ा और simplify कर सकते हैं कैसे हो जाएगा log i minus of log c is equal to minus s square plus by 4 यह log m minus log n क्या हो जाता log m by n मतलब log of i by c is equal to minus of s square by 4 हमारी यह वाली term आ गई है उसके बाद अगर हम दोनों side exponential ले लेंगे मतलब antilog ले लेंगे तो log से antilog cancel तो i आप यह लगा हो क्या आ जाएगा हमारा i by c is equal to e की power minus of s square by 4 then जो c है वो भी उस side चला जाएगा तो क्या हैगा c e की power minus of s square by 4 अब मुझे क्या निकालना है बस एक extra term मुझे दिखाई दे रही है question के अंदर यह c क्या है इस c को निकालने के लिए हम अपनी तरफ से s की कोई भी stable value ले ले लेते हैं और वो हम हमेशा क्या ही लेते हैं 0 लेते हैं क्योंकि वो easy रहती है तो s की value 0 है हम एक बार तो इस equation के अंदर ही पुट करेंगे एक बार जो हमारी first equation थी उसके अंदर पुट करेंगे बहाँ से हमें c की value मिल जाएगी जब हमने इस equation के अंदर s की value 0 पुट करी तो हमारा क्या है i is equal to c और किसी की भी power 0, 1 तो मतलब जो c है मेरा किसके एक बार आगया i के एक बार आगया इस equation से और जब हम equation number 1 के अंदर इसको पुट करेंगे equation number 1 के अंदर हम इसको पुट करेंगे equation number 1 मेरी क्या ये है जब हम इसके अंदर 0 पुट करेंगे sin 0 cos 0, cos 0 हमारा क्या होता है 1 तो हमारी ये वाली term क्या बन जाएगी i is equal to 0 to infinity e की माइनस x square dx तो हमारी ये वाली term बन जाएगी और जो ये हमारी term होती है वो किसके equal होती है root pi by 2 ये आपको याद रखना है अब एक तो जब हमने compare करी second equation के अंदर इसके अंदर put किया तो हमारा क्या है i is equal to c the first equation के अंदर put किया i is equal to under root pi by 2 अब ये भी i की value है ये भी i की value होता है अगर हम i की value को compare कर दे तो यहाँ से c की value के आगे under root pi by 2 आ गई और हमें c की value ही तो चाहिए थी हमें इस equation के अंदर c की value पूट कर देंगे तो i is equal to under root pi by 2 i की power minus of s square by 4 यहाँ गया हमारा solution और यही हमें चाहिए था अब जब यह आप अगर कोई question समझना रहा हो कोई doubt हो तो आप comment में बता देना और यह आप repeat करके देखना questions आपके important है दोनों ही first जो question किया था आपने वो आपका compulsory के लिए important था और आगे भी जो questions है इस exercise के वो important है काफी important exercise है यहापकी तो आप बिल्कुल अच्छे से करना thank you guys for watching my video please do like, share and subscribe to my channel thank you so much